मुश्कार दोस्तों मैं होके अंठागूर हमारी यूट्यूब चैनल एसेंशन पीज़ पर आप लोग का बहुत बहुत वागत है जैसे कि पता है हमें कि इसी यूट्यूब चैनल पर हम लाते हैं डे-टो-डे-लाइफ कोस्चन्स जो की हमारा फिजिस लेटर्स कुस्चन्स ख सब्सक्राइब करते हैं अक्सार देखा जाता है जैसे कि चीडिया हो गए इसी कुस्चन्स का एंसर जाने के लिए हमें सबसे पहले फ्लो अप कॉरेंट को समझना होगा कॉरेंट हमेशा लेश रेजिस्टेंस यानि कि गूट कंडुक्टर्स में ही फ्लो करती है अल्मिनियोम वयर कॉरेंट फ्लो के लिए बहतरीन वयर में से एक माना जाता है बाड्च, स्क्वेरल्स या फिर चीटी सभी बैट्स कंडुक्टर्स और उल्यक्टर्स क्वरेंट होते हैं यही एक सिंपल सा कारण है कि कॉरेंट फ्लो बैट कंडुक्टर्स में नहीं होता यानि कि बार्ट स्क्वारल या फिर chyti फ्लो नहीं होग है, वो सबसे बहत्री इन कंडॉक्टर यानि कि आलमिनियूम वेयर में फ्लो होती है, यानि कि खास तूर पर कहा जाये तो current bad conductor जो कि बार्ट से चीती में फ्लो ना करते हुए, अल्मनियों ओयर के साथ फ्लो हो जाती है और को नहीं लगने का एक और बड़ा रिजन यह है कि एक ऊऔर में कोई वोल्टेज दिन्स नहीं होता लगता जब एक वर में अगर भुल्टेज डिफ्रेंस आये तो यह तो इंपसिबुल्स है बार्ट क्या करते हैं वो एक ही वर में बैठते हैं यानि कि नो वोल्टेज डिप्रेंस मतलब नो फ्लो अप कॉरेंट इसरा बड़ा रिजन यह है कि इलेक्ट्रिक स्टाइल्स के साथ साथ ग्राउंट को टच करें तो करेंट फ्लो होता क्यूंकि बार्ट्स उपर पे ही रहते हैं उनको ग्राउंट या फिर पेड टॉच नहीं होते अगर करते तो करेंट फ्लो करने के लिए एक रास्ता बन जाता और उनको इलेक्ट्रिक स्ट लगता उमिद करते हैं काफी कुछ जाने को मिला हुआ तो थेंटी सो मॉच पर वाचिंग इस वीडियो आगे नाइस डे बाबाई